नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। दोस्तों SSC की तरफ से नोटिफिकेशन आया है वेरियस रिक्रूटमेंट टेंथ 2022 की जो वैकेंसी आई है उसके बारे में थोड़ा सा बता दूं मैं डिटेल में क्या क्या क्राइटेरिया है, क्या एज लिमिट है, क्या एग्ज़ाम पैटर्न है और किस तरीके का इसमें एग्ज़ाम आएगा, कब इसका एग्ज़ाम होगा। ठीक है दोस्तों, जानने से पहले, आगे चलने से पहले बता दूं कि जो लोग नए हैं इस चैनल पर, जो तैयारी कर रहे हैं गवर्नमेंट जॉब की और उनको किसी भी तरीके की कोई नोटिफिकेशन चाहिए या अपडेट रहना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें या और बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि आपको इस तरीके की कोई भी नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिलती रहे जॉब से रिलेटेड दोस्तों। ठीक है, तो चलते हैं, आपको बताते हैं क्या क्राइटेरिया है। तो इसमें एज लिमिट की सबसे पहले बात कर लेते हैं। एज लिमिट 18 से 30 साल की इसमें रखी गई है। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें तीन कैटेगरीज में डिवाइड की गई हैं, जिसमें कि टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन बेस पर अलग अलग वैकेंसी निकली हुई है दोस्तों। तो वैकेंसी कुछ इस तरीके से है, थोड़ी सी वैकेंसी मैं आपको बता दूंगा और बाकी डिटेल आप सरकारी रिजल्ट पर जा कर के पूरी नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं। इसका पूरा पैटर्न दे रखा है, मैं लिंक में भी इसकी पीडीएफ शेयर कर दूंगा आपको, इसमें पूरी डिटेल होगी। ठीक है दोस्तों, जो वैकेंसी है बता देता हूँ एक बार। पर्सनल असिस्टेंट की वैकेंसी निकली है, MTS की निकली है, स्टोर क्लर्क की निकली हुई है, store keeper, stenographer, field assistant, Hindi typist, library clerk, office attendant, workshop attendant, assistant manager और आपका कैंटीन अटेंडेंट और अकाउंट अकाउंटेंट और फील्ड फील्डमैन जो होते हैं, इस तरीके की काफ़ी सारी वैकेंसी निकली हुई है। अलग अलग एज क्राइटेरिया इसमें मांगा गया है। 18 से 30 साल के अंतर अगर आप आते हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। ठीक है दोस्तों, और बताना चाहूँगा कि जो एग्ज़ाम होना है इसमें एक ही एग्ज़ाम होगा। ट्वेल्थ बेस पर अगर आप डालते हैं तो ट्वेल्थ का सिर्फ एक ही एग्ज़ाम होगा। और जो एग्ज़ाम होगा वो कब होना है, अगस्त में, अगस्त 2022। अगर आप अभी फॉर्म भरेंगे तो अगस्त 2022 में इसका एग्ज़ाम हो जाएगा। इसकी जो डेट है वो 13 जून लास्ट है, 13 जून 2022। ठीक है दोस्तों, और इसके अंदर गर्ल्स की कोई फ़ीस नहीं है। रिजर्वेशन में अगर आप आते हैं, किसी भी तरह की कैटेगरी में आते हैं, एससी ओबीसी वगैरह में, और फिज़िकली हैंडीकैप अगर आप हैं तो भी आपकी कोई भी इसमें फ़ीस नहीं है। ठीक है, और एक बात और बता दें, अगर कुछ लोग जैसे जॉब की बारे में जानने से पहले सैलरी वगैरह का डिस्कशन करते हैं कि सैलरी क्या है इसमें, तो सैलरी बता देता हूँ एक बार। सैलरी इसमें पच्चीस हज़ार रुपये मिनिमम है उन्नीस सौ ग्रेड पे के साथ, और उसके बाद अगर मैक्सिमम जो इसमें सैलरी है वो सिक्सटी फाइव थाउजेंड है। अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से दोस्तों इसमें सैलरी है। टेंथ के बेस पर अलग होगी, ट्वेल्थ पर अलग होगी, ग्रेजुएशन पर अलग होगी।
ठीक है दोस्तों, इसी तरीके की और भी डिटेल मैं आपको बता देता हूँ आगे बढ़। इसमें आप एक बात का ध्यान रखना कि इसमें जिस तरीके की आप ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डालेंगे उसको ये परमानेंट रहती है। जैसे कि SSC का किसी भी तरीके का कोई फॉर्म आता है तो उसमें आपकी जो फर्स्ट टाइम आपने ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डाला है, अगर आपका वो पहले से ही है तो आपको पूरा फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ उसमें पहले से ही रजिस्ट्रेशन नंबर पर आप क्लिक करेंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड इसमें जो जनरेट होता है, जो आप लोग खुद से सेट कर सकते हैं कोई भी पासवर्ड एक्स वाई जेड, वो आपको याद रखना होगा। अगर आप वो भूल जाते हैं तो फॉरगेट करके आप दोबारा से अपने ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर के माध्यम से उसको रिकवर कर सकते हैं, जिससे आपका पहले वाला रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाएगा और उसके थ्रू जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको ईज़िली फिल कर पाएंगे उस फॉर्म को। ठीक है दोस्तों, और एक बात और बता दूं कि जिन लोगों ने पहले SSC का फॉर्म भरा होगा वो भी आप उसमें भर सकते हैं। इस क्राइटेरिया मैंने आपको बता ही दिया है। सिलेबस की बात कर लेते हैं जो इसमें आएगा, वही चार पैटर्न आ रहे हैं, पच्चीस पच्चीस कैटेगरी के इसमें चार पार्ट होंगे, जिसमें जीके होगा, मैथ होगा और आपका रीजनिंग होगी। ठीक है दोस्तों, इसी तरीके से आपके चार पैटर्न होंगे, पच्चीस पच्चीस नंबर के, सौ नंबर का एग्ज़ाम होगा और नेगेटिव मार्किंग 0.25 की इसमें रखी गई है, जो कि पहले ही क्राइटेरिया में दे रखी है, पहले भी करती थी। ठीक है दोस्तों, तो इसी तरीके की जान ज़्यादा जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, चैनल को लाइक कर सकते हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो शेयर कर सकते हैं। अभी स्टार्टिंग कर रहे हैं तो ज़्यादा कुछ पता नहीं है, तो समझाने की कोशिश करते हैं अपनी तरफ से कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा बताया जा सके। ठीक है, और बने रहिए इस चैनल पर। चलते हैं, thank you.